Hello everyone, philosophical perspective of education यानी शिक्षा के दार्शनिक परिप्रेक्ष्य में यूनिट वन का पहला चैप्टर मैंने अपनी playlist में डाल दिया। अगर आप लोगों ने playlist नहीं देखी है तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन से आप लोग playlist में जाएंगे और playlist में आप लोगों को सारे के वीडियो लाइन से मिल जाएंगे। तो ये हमारा यूनिट वन का चैप्टर सेकेंड है और ये हमारा यूनिट वन का लास्ट चैप्टर भी है। तो चलिए इस पर बात करते हैं। इस चैप्टर का नाम है शिक्षा के अभिकरण यानी एजेंसीज ऑफ education. तो देखिए, शिक्षा के अभिकरणों का अर्थ क्या है यानी एजेंसीज क्या क्या अर्थ है, तो मैं आप लोगों को कुछ मोटे तौर पे बात बताता हूँ। एजेंसीज ऑफ education का मतलब होता है कुछ ऐसी ए, समझ लीजिए संस्थाएं जो कि education में हेल्प करती हैं किसी की, उन्हीं को बोलते हैं शिक्षा के अभिकरण। अब देखिए कि शिक्षा के अभिकरणों की अगर बात करें तो एजेंसी जो कि अंग्रेजी शब्द है उसी का हिंदी रूपांतरण अभिकरण या साधन कहलाता है। और इसी तरीके से एजेंसीज़ का अर्थ की अगर हम लोग बात करें तो एजेंसीज़ का अर्थ होता है एजेंट जो कि कार्य करने वाले होते हैं, यानी एजेंट के कार्यों कार्य जो भी किए जाते हैं उन्हें ही हम लोग एजेंसीज़ कहते हैं। जैसे किसी कोई व्यक्ति वस्तु जो कार्य करता है, ठीक है, उसी का परिणाम जो होता है वो एजेंसी होती है, ठीक है। और हम लोग एक और बात करते हैं कि शिक्षा कार्यों को करने वाली विशिष्ट संस्था ही अभिकरण कहलाती है। यानी एजेंट जो होते हैं वो शिक्षा के रूप में जो कार्य करते हैं, यानी शिक्षा के लिए जो भी कार्य करते हैं, कोई भी व्यक्ति और व्यक्ति उससे संबंधित वस्तु, ये सारी चीज़ें मिल करके एक संस्था बनाती हैं और यही संस्थाएं जो होती हैं वो शिक्षा के कार्यों में अपनी सहायता प्रदान करती हैं। इस वजह से इन्हीं को अभिकरण कहा जाता है। और ये डेफिनेशन जो दी है ये बी टी भाटिया ने दी गई है। अभिकरणों का वर्गीकरण यानी क्लासिफिकेशन ऑफ एजेंसीज की अगर हम लोग वर्गीकरण करते हैं तो कई पार्टों में इनका वर्गीकरण किया गया है। सबसे पहले हम लोग कहते हैं सक्रिय निष्क्रिय अभिकरण। कुछ अभिकरण एजेंसीज ऐसी होती है जो सक्रिय रूप से अपना योगदान निभाती हैं, कुछ एजेंसीज ऐसी होती हैं जो निष्क्रिय रूप से अपना योगदान निभाती हैं। सक्रिय एजेंसी वो एजेंसीज होती हैं जो डेली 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 बेसिस पर आप लोगों के साथ में इंटरेक्ट करती हैं। निष्क्रिय वो होती है जो उन एजेंसीज के साथ में जुड़ी हुई होती हैं और वो अपना योगदान देती हैं। जैसे सक्रिय अभिकरण की बात करें तो घर जो है वो एक सक्रिय एजेंसी के रूप में भूमिका निभाता है। घर जो है वो आपको प्राथमिक शिक्षा देता है, प्रतिदिन आप घर में जाते हैं, लोगों के साथ इंटरेक्ट करते हैं और आपको कुछ ना कुछ शिक्षा प्राप्त होती है। परिवार आपका, विद्यालय आपका और धार्मिक संस्थान ये जो होते हैं ये एक सक्रिय अभिकरण का काम करते हैं। इसी तरीके से परिवार हो गया, परिवार में परिवार घर में घर में रखी हुई कुछ वस्तुएं, घर में रखी हुई कुछ वस्तुएं आपको थोड़ी बहुत चीज़ें सिखाती हैं। जैसे घर में मान लीजिए आपके फुटबॉल है, फुटबॉल जो है वो आपको किस चीज़ में सिखाने में मदद करती है, वो आपको ये दिखाती है कि स्फेयर किस तरीके से होता है, स्फेयर की आकृति में होती है। और वह फुटबॉल जो इनफॉर्मल चीज़ है यानी निष्क्रिय चीज़ है, वो आपको क्या सिखाती है, वो आपको स्फीयर के कॉन्सेप्ट को दिखाती है। तो इस तरीके से वो वस्तुएँ भी इसके अंतर्गत आती हैं। तो सक्रिय तो अभिकरण घर हो गया, लेकिन घर के अंदर रखी हुई फुटबॉल जो कि खेलने के काम की थी, लेकिन उससे भी हमने चीज़ें ग्रहण की, तो इस वजह से वो निष्क्रिय अभिकरण कहलाएगी। ठीक है, तो अभिकरणों का वर्गीकरण सबसे पहले तौर पे सक्रिय और निष्क्रिय अभिकरण के रूप में करते हैं। दूसरा हम लोग करते हैं व्यावसायिक तथा अव्यावसायिक अभिकरण के बीच में। अब व्यावसायिक तथा अव्यावसायिक अभिकरण यानी एजेंसीज क्या होती हैं, तो व्यावसायिक एजेंसीज जो होती हैं जिनके अंदर व्यावसायिक शिक्षा दी जाती है, वह शिक्षा के लिए आयोजन किया जाता है। ठीक है, व्यावसायिक अभिकरण एजेंसीज क्या होंगी, जो व्यावसायिक ज्ञान प्राप्त कराएँगी, जैसे आप लोगों को समाज में किस तरीके से रहना है, किस तरीके से आप धनोपार्जन कर सकते हैं, तो ये सारी चीज़ें जो हैं ये इसमें कर दी जाती हैं। साथ ही साथ में आपकी शिक्षा से संबंधित कुछ कार्यक्रमों का आयोजन भी इन एजेंसीज के द्वारा किया जाता है। ऐसी कौन सी एजेंसीज होती हैं, जैसे प्रेस, रेडियो, रेडियो वगैरह में डिबेट चलती रहती है, रेडियो में समाचार आते हैं, आकाशवाणी में समाचार आते हैं, टेलीविज़न में आप लोगों को देश दुनिया से अवगत रखा जाता है, फिल्म वगैरह आप लोग देखते हैं तो फिल्म में किसी अगर आ, की आत्मकथा पे बेस्ड अगर फिल्म बना दी गई तो उसके जीवन परिचय से आप संबंधित होते हैं। पत्र पत्रिकाओं में आर्टिकल्स वगैरह ऐसे प्रकाशित होते हैं जिससे आपका ज्ञान बढ़ता है और शिक्षा के लिए इन सब चीज़ों का आयोजन किया जाता है। अव्यावसायिक की बात करते हैं तो इनफॉर्मल रूप में शिक्षा में कोई, जिनका शिक्षा से कोई वास्ता नहीं होता है, इनको बस इनफॉर्मल रूप से अव्यावसायिक रूप से ऐसे ही आयोजन किया जाता है। लेकिन आप लोगों को बता दूँ इनका वास्ता तो शिक्षा से कोई नहीं होता, लेकिन हमें मतलब अनौपचारिक रूप से कह दिया जाए या एक अप्रत्यक्ष रूप से इनसे भी हमें ज्ञान प्राप्त होता है। जैसे खेल का मैदान, क्लब, स्काउटिंग, प्रौढ़ शिक्षा केंद्र, ये सब चीज़ें हमें कुछ ना कुछ ज्ञान प्राप्त कराती हैं। उसके बाद में बात करते हैं तीसरा क्लासिफिकेशन औपचारिक तथा अनौपचारिक अभिकरण के रूप में। इस पूरे चैप्टर में हम लोग फॉर्मल और इनफॉर्मल एजेंसीज के ही ऊपर बात करेंगे। तो ये जो थर्ड टाइप है ये अपने लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो औपचारिक एजेंसीज की बात करते हैं यानी औपचारिक अभिकरण की बात करते हैं तो ये जो औपचारिक एजेंसीज होती हैं ये किसी एक निश्चित योजना के तहत स्थापित की जाती हैं और इनकी योजना क्या होती है कि बालकों के व्यवहार में सकारात्मक परिवर्तन लाया जाए, जैसे कि विद्यालय। तो इनका मेन उद्देश्य यही होता है कि बालक के व्यवहार में समय के साथ में एक ऐसा परिवर्तन लाया जाए जिससे बालक जो है वो समाज में अपनी एक अलग छवि स्थापित कर सके। अनौपचारिक एजेंसीज जो होती हैं इनको स्थापित नहीं किया जा सकता है। बच्चा जो होता है कहीं पर भी खेल रहा है, अचानक से उसे ज्ञान प्राप्त हो जाता है, वो क्या हो गया, इनफॉर्मल एजुकेशन हो गई। और जिस चीज़ से उसे ज्ञान प्राप्त हुआ या जिस खेल में उसे ज्ञान प्राप्त हो गया वही उसके लिए क्या हो गई, इनफॉर्मल एजेंसी यानी अनौपचारिक अभिकरण हो गया। तो यानी इनसे क्या होता है, ये ये बच्चे काम करना पसंद करते हैं।
इसलिए इन चीज़ों, ये जो जिन चीज़ों को बच्चे पसंद करते हैं उनसे जो उनके आचरण में परिवर्तन आता है वो एक स्थायी परिवर्तन होता है। मतलब ये एजेंसीज के द्वारा बच्चों के आचरण में परिवर्तन तो होता है, लेकिन ये परिवर्तन जितने भी होते हैं ये कैसे होते हैं, स्थायी परिवर्तन भी हो जाते हैं। जैसे धर्म, समाज, रेडियो, समाचार पत्र, इन सब के अंतर्गत चीज़ें जो होती हैं ये बच्चे के आचरण में परिवर्तन लाती हैं। अब देखिए जॉन ड्यूवी ने इसके विषय में एक बहुत ही अच्छी परिभाषा कही है। तो जॉन ड्यूवी की परिभाषा क्या है कि शिक्षा के अनौपचारिक अभिकरणों को औपचारिक अभिकरणों की तुलना में अधिक महत्व दिया जाता है। क्यों? जैसे हमने फॉर्मल एजेंसीज की बात की, बच्चे को स्कूल जो है वो डांट के भेजना पड़ता है। समझिएगा आप लोग इस बात को, बच्चे को स्कूल जो है वो डांट के भेजना पड़ता है। बच्चा स्कूल जाना ही नहीं चाहता है, जब वो जैसे तैसे स्कूल जाता है यानी उसका मन नहीं लग रहा है स्कूल में, तो जब वो स्कूल ही नहीं जाना चाहता तो स्कूल के अंदर दी जाने वाली शिक्षा को वो किस तरीके से ग्रहण करेगा। मतलब यहाँ पर उसको एजुकेशन प्रोवाइड कराना बहुत ही कठिन है। लेकिन इनफॉर्मल एजेंसी क्या है, जैसे खेल का मैदान, बच्चा यहाँ जाना चाहता है, वह वहाँ पर गया, उसने खेला, लोगों से मिला, अपने दोस्तों की बातें समझी, दोस्त ने कहा कि ऐसा करने से ऐसा होता है, जैसे पुराना कॉन्सेप्ट है कि पेंसिल को छील करके दूध में डालने से रबड़ बन जाती है, उसने ये चीज़ सुनी और ये चीज़ सुनने के बाद वो ज़रूर आके घर में ट्राई करेगा, क्योंकि इनफॉर्मल एजेंसी से जो उसे ज्ञान प्राप्त हुआ वह उसके आचरण में जल्दी आ जाता है, क्योंकि वह खेल खेल में चीज़ें सीखता है। तो इस वजह से जॉन ड्यूवी ने कहा कि शिक्षा के क्षेत्र में अनौपचारिक एजेंसीज जो होती हैं वो औपचारिक एजेंसी की कंपैरिजन में ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती हैं। आई थिंक आप लोगों को समझ पर आ गया होगा। इसी वजह से क्या कहा गया है कि अनौपचारिक एजेंसीज जो होती हैं वो मस्तिष्क पर गहरा प्रभाव डालती हैं, और गहरा प्रभाव ऐसा डालती हैं कि कहिए बच्चे की आदत, व्यवहार, रुचि का निर्माण भी ये अपने हिसाब से कर दें। ठीक है, अब देखिए फॉर्मल और इनफॉर्मल में कुछ अंतर होते हैं, वो अंतर हम लोग समझ लेते हैं। तो फॉर्मल एजेंसीज क्या कहती हैं, फॉर्मल एजेंसीज व्यवस्थित रूप से कार्य करती हैं और बालक के व्यवहार में परिवर्तन लाने के लिए पूरा प्रयास करती हैं। फॉर्मल एजेंसीज जो होती हैं वो पूर्व नियोजित होती हैं तथा नियम इनके निर्धारित होते हैं। फॉर्मल एजेंसीज जो होती हैं उसमें प्रत्यक्ष साधन के रूप में प्रयोग किया जाता है और प्रत्यक्ष रूप से आचरण रूपांतरित हो जाता है। मतलब क्या होता है कि प्रत्यक्ष साधन मतलब इनके लिए साधन पहले से ही व्यवस्थित होते हैं, वही इनके लिए उपयोग में लाए जाते हैं और इनके आचरण को रूपांतरित करने का प्रयास किया जाता है, हो नहीं जाता, प्रयास किया जाता है। लेकिन इनफॉर्मल में क्या होता है, खेलते खेलते अपने आप रूपांतरण हो जाता है। फिर क्या होता है, बच्चे की स्वतंत्रता को नियंत्रित किया जाता है। अगर स्कूल आठ बजे का है तो उस बच्चे को डांट के, मार के, किसी भी तरीके से शक्ति का प्रयोग करके उसे आठ बजे भेजा जाता है। मतलब वह अपने जो मानसिक स्वतंत्रता है उसके हिसाब से नहीं जी सकता, बल्कि उसे नियंत्रित कर कर एक नियम के दायरे में बांधा जाता है। ठीक है, तो इस वजह से ये कृत्रिम होते हैं। अनौपचारिक क्या कहा कि कहीं पर भी बच्चा गया, खेलते खेलते अचानक से उसको आ, उसने कांटे देखे, पहले वो नहीं जानता था, उसका हाथ लग गया तो हाथ से खून निकल आया।
अब उसने क्या हुआ कि अप्रत्यक्ष रूप से अचानक से उसने ये सीख लिया कि आगे से अगर इस पे हाथ लगेगा तो हमारे हाथ से खून निकल आएगा और मुझे दर्द भी होगा। तो इस तरीके का जो नॉलेज मिला वो अनौपचारिक एजेंसी के रूप में मिला, इसलिए अनौपचारिक ज्ञान मिला, जिससे उसके व्यवहार में बहुत ही तेज परिवर्तन हुआ। क्या यह पहले से नियोजित था? नहीं, पहले से नियोजित नहीं होता और इसके लिए कोई नियम भी नहीं होते हैं। और साथ ही साथ में इसमें अप्रत्यक्ष साधनों का यूज होता है और इसमें स्वतंत्रता नियंत्रित नहीं की जाती है। बच्चे को खेलने जाना तो खेलने जाने दो, वहाँ से कुछ ज्ञान सीख के लाएगा। और बच्चे को जो कहीं पर भी मतलब घूमने जाना उसे घूमने को दो, घूम कर वो जो एक्सपीरियंस प्राप्त करेगा वो घूम कर के पालेगा। तो मतलब क्या होता है, इसमें स्वतंत्रता उसकी नियंत्रित नहीं की जाती है, ये स्वाभाविक होते हैं तथा बच्चे के लिए रुचिकर होते हैं। तो I hope ये फर्स्ट वीडियो में आप लोगों ने अनौपचारिक और औपचारिक को जान लिया होगा। बस इसके अंतर्गत थोड़ा ही और कॉन्सेप्ट बचा है, ये देखिए आप लोगों के लिए मैटर तैयार है। अभी मैं आप लोगों को इसके लिए पे भी वीडियो बना दूंगा। वीडियो अच्छा लगा हो और आगे भी आपको सेकेंड और थर्ड सेमेस्टर में चाहिए हो तो हमारे चैनल के साथ जरूर जुड़ें। मिलते हैं हमारे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।